हैलो वीवर्स असलाम लेकूं मैं हुरोशन आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं फिश एक बनाने की रेसिपी और इसको हमने अच्छी तरह से धो लिया है इसको मसाल कर धोना नहीं रहता है बस उपर से पानी डाल कर धो लें और इसमें हम मसाले यूज करने वाले हैं लहसुन का होगा है हाफ टीजपन हलदी पाउडर । जीरा काली मरिश का पाउडर और ये ठीरी चम्मच हम ले रहे हैं बेसन तो इससे बैंडिंग अच्छा आता है तो इसलिए हमने बेसन लिया है और ये जो पेस्ट बनाया है दो चम्मक इसमें हम डाल देते हैं और फिर बाद मे मसाले में यूज़ करेंगे हाफ टीस्पून हम इसमें नमक एड़ करते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें ये 400 गराम फिश एक हमने लिया है और ये एक मचली का नहीं है अलग-अलग मचली का है इसलिए कलर भी अलग-अलग दीख रहा है तो इस तरीके से हम पूरा मसल रहे हैं तो बेसन बाइंडिंग के लिए ही डाला जाता है और ज़्यादा बेसन डालने की ज़रूरत नहीं है तो हमने पानी से बिल्को लग किया था और ये अंडे में पूरा मिक्स होकर इस तरीके से हो गया है और ये उपर का थोड़ा सा ये दीख रहा है तो इसको हम निकाल देते हैं देख पारे होंगे इस तरीके से और ये बहुत अच्छा ये पूरा मिक्स हो चुका है तो अब हम कड़ा ही चढ़ाते हैं और ओल को हम गरम कर लेते हैं ओयल गरम हो गया है और छोटे छोटे हम इस तरीके से पकोड़े बनाते हैं छोटा छोटा डालें इस तरीके से काफी अच्छा ओयल गरम हो गया है फिलेम को हमने कम कर दिया है तो इस तरीके से हम बना ले रहे हैं हाथ से ही चमच से भी आप इस तरीके से बना सकते हैं लेकिन हाथ से बहुत जल्दी जल्दी बन जाता है पकोड़े की तरह बनाएं ज़्यादा छोटा बड़ा करने की कोई ज़रूरत नहीं है तो सब भी को इसी तरीके से हम डाल दिये हैं और तुरंत ना पल्टें थोड़ा सीख जाए तभी पल्टें ऐसे हलका सीखने जैसा दिख रहा है तो आराम से इस तरीके से इसको पलट ले तो ऐसे ही हम पलट लेते हैं ओयल हमने थोड़ा सा ज़्यादा ही लिया है क्योंकि पकोड़े बनाने के लिए ओयल लगता ही है तो इस तरीके से हम अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक सेख लेते हैं इसको उलट पलट करके और ये बहुत अच्छा सेख चुका है कलर बहुत अच्छा आ गया है तो अब हम निकाल लेते हैं तो फ्लेम को मेडियम टू लो रखा हुआ था हमने क्योंकि ओयल बहुत गरम था इसलिए और इसी तरीके से और पकोड़े हम बना लेते हैं सभी पकोड़े हमने बना लिये हैं ये लास्ट वाला बचा हुआ था और फिश एक फ्राइ करने में थोड़ा जाग दे सा भी लास्ट कम ओयल जो रहता है तो इस तरीके से निकलता है तो इस तरीके से हम इसी ओयल में और थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और गरम होने के बाद इसमें हम डालते हैं एक टीस्पून जीरा तो इस तरह चटकने और एक बारी कटा हुआ प्याज हम डालते हैं तो इस तरी के से हमने प्याज गोर्डन ब्राौन होने तक फ्राई करना है और यह गोर्डन ब्राौन हो गिया है थोड़ा चेंज हो गिया है और दो चमच हम इसमें जो पेश्ट बचाकर रखे हुए थे जो पीसे थे उसी को हमने डाला हुआ है एक टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून जीरा और काली मिर्च का पाउडर कश्मिरी लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पू एक चौथ हाई टीश्पून रेड चिली पाउडर इस तरीके से हमने डाल दिया है और जो मिक्सिका कटोरी जो है उसमें मसाला लगा हुआ उसी में हम थोड़ा सा पानी मिला कर इसी में हम डाल देते हैं मसाले इसके साथ अच्छी तरह से पक जाएंगे फिश करे जिस तरीके से बनाते हैं ये भी उसी तरीके से बनता है तो इसमें हम डाल देते हैं हाफ टीश्पून ये राई पाउडर जो सरसो पाउडर होता है और एक टमाटर हम इसमें डाल दे रहे हैं और एक टीश्पून हम इसमें नमक अड़ करते हैं तो इसको मिक्स करके और इसको हम ढखकर पकाएंगे मसाले के साथ ये भी हमारे अच्छी तरह से गल जाएंगे और पक जाएंगे मसाले भी और टमाटर देख सकते हैं काफी अच्छा गल चुका है और मसाले भी ऐसे लग रहे हैं कि ये भुन चुके हैं बहुत अच्छे से मसाले भी भून चुका है, देख सकते हैं, अब हम इसमें डाल देते हैं, जो फिश के पकोड़े, हमने फिश एग के पकोड़े जो बनाये हुए हैं, उसको और इस तरीके से मिक्स करते हैं, और पानी इसमें ज्यादा एट करने की ज़रुत नहीं है, वैसे एक गलास से थोड़ा सा ज्यादा हम इसमें पानी एट करेंगे, वान एंड हाफ गलास इसमें हम डाल रहे हैं, इसमें ज्यादा पतला ग्रेवी नहीं रहता है, ज्यादा पतला ग्रेवी उतना छल नहीं लगता है, तो थोड़ा कम ही डालें, और इसमें हम लास्ट में डाल देते हैं half teaspoon गरम मसाला और इसको ढखकर हम पकाते हैं तीन से चार मिनट पकाएंगे बहुत अच्छा से यह उबाल आ रहा देख सकते हैं और इसमें हम ज्यादा ठिक नहीं करेंगे क्योंकि पकोड़े हैं इसके अंदर पूरे मसाले अंदर चले जाएंगे तो और ठिक लगें संद आये तो लाइक और शेर करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले हमारे चैनल तारा नूर मोदी केर को और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे की मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले तो गरम गरम इसको सर्फ करें बहुत लगता है